असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम बेक तो मैं चैनल लाइबा हेल्ट टिप्स व्यूवर्स आज की वेडियो एक स्पेशल और कॉमन इशू के उपर है मैंने नोटिस किया है कि लड़कियों में ये इशू बहुत ज्यादा कॉमन हो गया है क्योंकि आई ब्रोज और आई लेशिस की ग्रोथ नहीं होती इसका रीजन डाइट भी है लेकिन उसके इलावा आपको रेमिडीज भी यूस करनी पड़ीगी ताकि आपकी ग्रोथ ज्यादा फास्ट और अच्छी हो तो चलिए शूरू करते हैं पर इसके पहले प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाएए एवरी लेटिस ब्यूटी अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए मेरा फास्ट इंग्रीडन है कोकोनट आईल जो के आलरडी बहुत फेमिस है आपकी हेर ग्रोथ को अच्छा बनाने के लिए और हेर को गना और स्ट्रॉंग बनाने के लिए भी उसके बाद एड़ करना है वेजलीन या जिसको पेट्रोलम जैली भी कहते हैं इसके अंदर six different तरह के आईल और निउट्रिंट पाए जाते हैं इन आईल के अंदर हेर ग्रोथ होते हैं जो के आई लेशिज और आई ब्रोथ को बहुत अच्छा और तिक बनाते हैं ये दोनों इंग्रीडन ही आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे हैं अब मैं आपको इस मिक्स्चर को लगाने का तरीक बताऊंगी आपने इस वीडियो को end तक देखना है और बिलकल उसी तरह से apply करना है इस मिक्स्चर को आप finger tips की मदद से यानि उंग्लियों की मदद से मसाज करना है अपनी आईलेशिस की उपर और इसकी रोस पर भी अपने आई ब्रोस के उपर भी आपने finger tips से ही apply करना है इस मिक्स्चर को इसके इलावा आप एक clean mascara brush भी ले सकते हैं और उसी भी apply कर सकते हैं इस मिक्स्चर को अपने eye lashes और eye brows पे इसको मसाज करने के बाद आप इसे लगा के रात को सो जाएं और सुबह को उटके वाश कर ले इस से दो या तीन वी के अंदर ही आपको बहुत ज़्यदा visible difference नज़र आएगा और आपकी eye lashes और eye brows तकरीबन डबल लबी और तिक हो और ड्राय और चेप लिप्स से हमेशे के लिए चुटकारा हासिल करें इससे आपके लिप्स पिंक भी होंगे इसके इलावा ये स्किन के लिए बहुत अच्छा मस्चराइजर भी हैं और इससे आपकी स्किन स्मूध और सॉफ्ट होगी इस remedy को regularly use करने से eye brows और eye lashes भी improve होगा so I hope मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो viewers thanks for watching मेरी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा मिलते हैं एक और नई वीडियो में तब तक के लिए Allah अफिज